जी हाँ दोस्तों, स्वागत है आपका SbG Channel में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे Madhya Pradesh ITI admission full process के बारे में। दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है कि 2023-24 में एडमिशन लेने की प्रोसेस स्टार्ट कर दी गई है मध्य प्रदेश आईटीआई में। जैसा कि आपको पता होगा, अगर नहीं पता तो मैं आपको बता दूं, 3 जून से इसकी रजिस्ट्रेशन स्टार्ट कर दी गई है, 13 जून से इसकी चॉइस फिलिंग स्टार्ट कर दी गई है। अब लेकिन हमें बात आती है कि मध्य प्रदेश आईटीआई में हमें एडमिशन लेना है, हमें गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लेना है, हमें प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेना है, कैसे होगा, क्या प्रोसेस रहेगी, सारी जानकारी को समझेंगे वीडियो के माध्यम से। तो दोस्तों आईटीआई में एडमिशन लेने के लिए आपको दो प्रोसेस से होकर गुजरना पड़ेगा। पहली प्रोसेस होती है आपकी रजिस्ट्रेशन की। जी हाँ दोस्तों, पहली प्रोसेस होती है आपकी रजिस्ट्रेशन की और दूसरी प्रोसेस होती है आपकी चॉइस फिलिंग की। ठीक है, इस बात का विशेष ध्यान रखना है आपको, जो भी मैं आपको बता रहा हूँ। ठीक है, आपको दो प्रोसेस से होकर गुजरना पड़ेगा। फर्स्ट प्रोसेस आपकी रजिस्ट्रेशन की, दूसरी प्रोसेस आपकी चॉइस फिलिंग की। रजिस्ट्रेशन का चार्ज आपका पंद्रह रुपये, चॉइस फिलिंग का चार्ज आपका पचास रुपये, टोटल चार्ज रहेगा आपका पैंसठ रुपये। पैंसठ रुपये में आपको ये दोनों काम कर लेनी है। ठीक है, आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना है, आपको चॉइस फिलिंग कर लेनी है। अगर आप मध्य प्रदेश की, चाहे तो आप गवर्नमेंट आईटीआई हो, चाहे आपकी प्राइवेट आईटीआई, गवर्नमेंट हो चाहे प्राइवेट हो, दोनों के लिए सेम कंडीशन है। सेम कंडीशन क्या है? सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना है, देन आपको चॉइस फिलिंग करनी है। पंद्रह रुपये रजिस्ट्रेशन का चार्ज, चॉइस फिलिंग का यहाँ पर पचास रुपये का चार्ज, ये दोनों चीज़ें आपको कर लेनी है। ठीक है, जब तक आप रजिस्ट्रेशन नहीं करोगे, जब तक आप चॉइस फिलिंग नहीं करोगे, तब तक क्या होगा, आपका एडमिशन नहीं माना जाएगा। ठीक है, अब रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, तो D S D dot M P dot G O V dot in इसकी वेबसाइट है, इस पर से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, या फिर आपको ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, लिंक इस एक वीडियो बना दिया है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। चॉइस फिलिंग कैसे करना है, इसका भी एक वीडियो बना दिया कंप्लीट, उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। इन दोनों वीडियो को देख लेना, रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग करने का पूरा आइडिया मिल जाएगा आपको, और कहीं भटकने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। उन दोनों चीज़ों को अच्छे से देख लेना। ठीक है, अब दोस्तों जब आप रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं और चॉइस फिलिंग कर लेते हैं, सबसे पहले रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट देख लीजिए, 25 जून है। ठीक है, चॉइस फिलिंग की लास्ट डेट भी 25 जून हमारी रखी गई है। दोनों की लास्ट डेट कितनी रखी गई है, 25 जून तक आपको ये काम कर लेना है। तारीख भी ध्यान रखना है आपको, 25 जून तक आपको ये दोनों काम कर लेने हैं। ठीक है, अब क्या होगा इसके बाद में, जब आप चॉइस फिलिंग कर लोगे तो इसके बाद में आपकी मेरिट लिस्ट, या दोस्तों अगर हम कहें हमारा allotment letter, allotment letter announce किया जाएगा। अलॉटमेंट लेटर में क्या आएगा, अलॉटमेंट लेटर में उन कॉलेज के नाम आएंगे जिन कॉलेज में आपने चॉइस फिलिंग के टाइम पर सिलेक्ट किया होगा। चॉइस फिलिंग के टाइम पर मान के चलिए आपने ए कॉलेज लिया है, आपने बी लिया है, आपने सी, इस तरह से आपने ट्रेड यहाँ पर सेलेक्ट की होगी। तो आपने जो फर्स्ट नंबर पर जो ट्रेड सेलेक्ट की होगी, अगर आपकी टेंथ क्लास की जो मार्कशीट है उसमें जो मार्क्स हैं, ठीक है, उसके मार्क्स हैं और आपका जो ए नंबर पर कॉलेज है उसके जो मार्क्स का कट ऑफ है, जो उसका कट ऑफ है, तो आपकी मार्कशीट का कट, आपकी मार्कशीट के नंबर और कॉलेज का कट ऑफ अगर सेम है तो, तो आपको फर्स्ट कॉलेज मिल जाएगा। अगर नहीं है तो फिर आपको दूसरा कॉलेज मिलेगा। दूसरा कॉलेज भी तभी मिलेगा आपको जब दूसरे आपकी टेंथ क्लास के नंबर और दूसरे कॉलेज का जो कट ऑफ गया उसके नंबर बराबर होंगे या आपके नंबर बराबर होंगे तभी आपको मिलेगा, अन्यथा आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। अगर आपके नंबर इन कट ऑफ से कम होते हैं तो फिर आपको कोई भी कॉलेज नहीं मिलेगा जो आपने कॉलेज में जो लिस्ट है वो सिलेक्ट की है, ठीक है। अब यहाँ पर बात आती है कि अलॉटमेंट लेटर कब आएगा। तो दोस्तों हमारा जो अलॉटमेंट लेटर आएगा वो आएगा कब, यहाँ पर तारीख बताई गई है, यहाँ पर अभी यहाँ पर तारीख शो नहीं हो रही है। चलिए दूसरा एक नोटिस है उसमें तारीख बताई गई है, ठीक है। यहाँ पर 25 जून, तो ये देख लीजिए 25 जून इसकी लास्ट डेट रखी गई रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग करने की, ठीक है। तो देखिए हमने दूसरा नोटिस डाउनलोड कर लिया, उसमें क्लियर मेंशन किया गया है कि हमारी जो फर्स्ट राउंड की मेरिट लिस्ट है वो 27 जून को जारी की जाएगी। अगर आपका जो मेरिट लिस्ट जारी होती है उसमें नाम आ जाता है तो फिर 28 से लेकर 3 जुलाई तक आपको क्या करना पड़ेगा, आपको उस कॉलेज में जाकर अपनी जो फीस है वो सबमिट करनी होगी। फीस सबमिट करने के बाद में आपका एडमिशन कंप्लीट हो जाएगा। तो ये पूरी प्रोसेस है जो मैंने आपको अच्छे से समझा दी है। आपको कोई भी डाउट हो कमेंट करें, इंस्टाग्राम पर ही फॉलो कर लेना। जो भी आपके डाउट है इंस्टाग्राम पर मैसेज के द्वारा पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में एक और जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय।